हाँ जी बच्चों, हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स बुक स्टार्ट किया हुआ है जिसका आपके एग्जाम में 40 मार्क्स का वेटेज है और इसमें हमने सबसे पहले यूनिट 2 कंज्यूमर बिहेवियर स्टार्ट किया है और इसका एग्जाम में 13 मार्क्स का वेटेज है और इसमें टोटल 4 चैप्टर आते हैं जिसमें से हमारा चैप्टर नंबर आज हम सेकंड अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं। बच्चे चैप्टर नंबर 2 का नाम है इंडिफरेंस कर्व। मुझे पता है इस चैप्टर का नाम सुनते ही, सामने देखते ही आपके माइंड में सबसे पहले क्वेश्चन यही आया होगा, सर ये इंडिफरेंस कर्व है क्या? इसलिए बच्चे पहला क्वेश्चन ही यही आ जाता है आपका, explain the indifference curve with the help of scheduled and diagram. तो पहला क्वेश्चन ही वही है कि इंडिफरेंस कर्व है क्या। बच्चे इंडिफरेंस कर्व को हम ऑर्डिनल अप्रोच भी कहते हैं। तो आपके माइंड में सबसे पहला क्वेश्चन यही आया कि सर ये ऑर्डिनल अप्रोच क्या है या फिर सर ये इंडिफरेंस कर्व क्या है, इसका क्या मीनिंग है। तो इसको समझने के लिए आपको क्वेश्चन नंबर 1 को अच्छे से समझना होगा, जो कि क्वेश्चन नंबर 1 ही ये, ये है आपका, explain the indifference curve with the scheduled and diagram. अब बच्चे क्वेश्चन नंबर 1 पे आने से पहले, 1 को स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ में बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं। मैं आपसे बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछ भी रहा हूं। चलिए मुझे एक बड़ा सिंपल क्वेश्चन का आंसर दें कि आप देखते हैं अपने आसपास कोई चीज बहुत ज्यादा महँगी होती है और कोई चीज आप देखते हैं बहुत सस्ती भी रहती है, किसी की वैल्यू ज्यादा भी रहती है और किसी की वैल्यू कम भी रहती है। अपने आसपास अगर आप देखें तो आपको इस तरीके की बहुत सारी चीजें दिखेंगी जिसकी डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू है। तो मेरा सवाल आपसे यह है कि ये कैसे डिसाइड होता है कि किसकी वैल्यू ज्यादा होगी और किसकी वैल्यू कम होगी? बहुत सिंपल क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है, बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन नंबर 1 को स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक क्वेश्चन मैं आपसे जानना चाहता हूं पहले कि हमारे आसपास जितने भी तरीके के आप गुड्स कमोडिटीज देखते हैं तो वो आपको पता है कि सारे डिफरेंट डिफरेंट प्राइस के होते हैं, उनकी डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज होती है। तो ये डिसाइड किस बिहाफ पे होता है कि किसकी वैल्यू ज्यादा होगी और किसकी वैल्यू कम होगी? जरा मुझे पहले इसका आंसर दे दें। ठीक है, आप में से मैक्सिमम बच्चों का यही मानना है कि सर वो उस, उस कमोडिटी की इंपॉर्टेंस पे डिपेंड करता है, उसकी यूजफुलनेस पे डिपेंड करता है, वो कमोडिटी किस सेटिस्फेक्शन लेवल पे डिपेंड करता है, वो कमोडिटी जो हमें ज्यादा सेटिस्फाइड करती है, वो कमोडिटी जिसकी नीड हमें ज्यादा है, वो कमोडिटी जिसकी इंपॉर्टेंस हमारे लिए ज्यादा है, उसकी ज्यादा वैल्यू होती है। और वो जो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखती है, जो हमें ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं देती है, कम सेटिस्फेक्शन लेवल देती है, वो जो है प्राइस में लो होती है, उसकी वैल्यू कम होती है। तो आपने डिसाइड करा कि वैल्यू कैसे होता है कि कोई भी कमोडिटी हो, अगर उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल अगर हाई है तो उसकी प्राइस भी ज्यादा होगी, और सेटिस्फेक्शन लेवल लो है तो उसकी प्राइस भी कम होगी। उसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा है तो प्राइस हाई होगी, इंपॉर्टेंस कम है तो प्राइस कम होगी। तो कहीं ना कहीं किसी कमोडिटी से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल या उसके यूजफुलनेस पे डिपेंड करता है कि उसकी प्राइस क्या होने वाली है। अगर आप ऐसा कह रहे हैं, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, बिल्कुल गलत सोचा आपने, ऐसा नहीं होता है। अगर आपके अकॉर्डिंग चलें, आपने कहा जो ज्यादा यूजफुलनेस होती है, जिसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा होती है, जो ज्यादा सेटिस्फाइड करता है, वो ज्यादा प्राइस होता है उसका, और जिसको कम यूज करते हैं, जो सेटिस्फेक्शन लेवल कम देता है, वो सस्ता होता है। अगर आपका ये कहना है तो जरा आप मुझे बताएँ एक चीज कि देखिएगा, मैं आपसे बताता पूछता हूं, वाटर, पानी का एग्जांपल लेता हूं। अब बताइए वाटर से सेटिस्फेक्शन लेवल हमें क्या मिलता है? काफी हाई मिलता है। यूजफुलनेस क्या है वाटर की? बहुत ज्यादा है। वाटर की इंपॉर्टेंस क्या है ये बताओ मुझे। बहुत इंपॉर्टेंस है वाटर की, तो हर चीज में इंपॉर्टेंस है वाटर की। तो तो अगर आप कहते हैं जिसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा होती है, जो ज्यादा सेटिस्फाइड करता है, जो ज्यादा यूजफुल होता है, उसकी प्राइस सबसे ज्यादा रहेगी, अगर आपका ऐसा कहना है तो वाटर एक ऐसी चीज है जिसकी सबसे ज्यादा यूजफुलनेस है, सबसे ज्यादा सेटिस्फाइड करता है, लेकिन उसकी प्राइस क्या सबसे ज्यादा है ये बताएँ मुझे आप। नहीं है ना? तो अगर आपके अकॉर्डिंग चलते तो दुनिया की सबसे महँगी चीज क्या होती? वाटर होती। तो आपने जो आंसर करा वो आंसर गलत हो गया। और आपने ये भी कहा था जो कम यूज में होती हैं वो सस्ती होती हैं, तो डायमंड, डायमंड का एग्जांपल लेते हैं। अब बताइए बच्चे, डायमंड को खा सकते हैं हम? डायमंड को पहन सकते हैं? डायमंड को ओढ़ सकते हैं? डायमंड का घर बना सकते हैं? नहीं। डायमंड हमारे लिए कितना यूजफुल है? कोई यूजफुलनेस नहीं है उसकी, बस बहुत रेयर केसेस पे उसका होता है, बट उतनी यूजफुलनेस नहीं है डायमंड की। कितना सेटिस्फाइड करता है हमें पहनने के बाद? कोई इतना भी सेटिस्फाइड वो हमें नहीं करता है। तो डायमंड एक ऐसी चीज है जिसकी यूजफुलनेस कम है, सेटिस्फेक्शन लेवल भी कम है, लेकिन दुनिया की सबसे महँगी चीजों में से एक है। तो मेरा सवाल आपका स्टार्टिंग में यही था कि किसी भी कमोडिटी की वैल्यू डेवलप होती है किस बिहाफ पे, तो आपने कहा उसकी यूजफुलनेस के बिहाफ पे, आपने कहा उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन के बिहाफ पे, आपने कहा उस कमोडिटी के बिहाफ पे। तो अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो आप गलत कह रहे हैं, ये गलत है बच्चे। क्यों गलत है पता लगा आपको?
क्योंकि अगर ऐसा होता तो दुनिया की सबसे महँगी चीज पानी होती और दुनिया की सबसे सस्ती चीज क्या होती? डायमंड होता। ये बात तो आप भी जानते हैं। तो ये थ्योरी क्या है? गलत है। इसकी जो सही थ्योरी है वो क्या है? यही तो फर्क है कि इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट में और एक नॉर्मल में, क्योंकि वो इसको इस एंगल से ही देखता है, बट इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट को पता होता है कि ऐसा नहीं है। मैं आपको बताता हूँ किसी भी चीज की वैल्यू डेवलप कैसे होती है, वो कितना अवेलेबल है इस बिहाफ पे डिपेंड करता है, उसकी स्केरसिटी क्या है, अवेलेबल क्या है। जो ज्यादा अवेलेबल रहेगा ना उसकी वैल्यू रहेगी कम। जैसे कि हवा, हवा तो और भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंस है उसकी, बट हवा क्या है? अनलिमिटेड है, तो इसलिए हमारे लिए क्या है? फ्री है। तो जो जितनी ज्यादा अवेलेबल रहेगी वो उसके प्राइस उतने ही कम होंगे, और जो जितनी स्केयर होंगी, जितनी रेयर होंगी, उसकी प्राइस उतनी ही ज्यादा होगी, क्योंकि प्राइस और वैल्यू डिपेंड करता है डिमांड एंड सप्लाई पे। सप्लाई कम है और डिमांड है, तो फिर जो डिमांड करने वाले जो कंज्यूमर है उनमें कंपटीशन क्रिएट हो जाता है उसको बाय करने के लिए, क्योंकि वो अवेलेबल कम है, इसी की वजह से उसकी प्राइस अप हो जाती है, वो एक्सपेंसिव हो जाता है। अगर बहुत ज्यादा अवेलेबल है, बहुत ज्यादा अवेलेबल है वो, और सप्लाई इतनी है उसकी, डिमांड इतनी सी है, तो ये जो चीज है ये ज्यादा लोग देने के लिए तैयार है और लेने के लिए कम लोग तैयार हैं, तो फिर उस चीज की क्या होगी? प्राइस कम होगी। एज अ सप्लायर के बीच में कंपटीशन रहता है कि भाई मेरी चीज बिक जाए, क्योंकि बेचने वाले बहुत हैं और जो है खरीदने वाले कम है, तो उसमें क्या होता है? प्राइस फॉल हो जाती है। तो कहीं ना कहीं इस चीज का हमेशा ध्यान रखना, वो चीज जो ज्यादा अवेलेबल रहेंगी, जो ज्यादा क्वांटिटी में रहेंगी, उसकी प्राइस कम होंगी, और जो कम अवेलेबल होंगी, रेयर होंगी, स्केयर होंगी, उसकी प्राइस हाई होंगी। इसलिए वाटर सस्ता है क्योंकि वाटर अवेलेबल है, इसलिए वो सस्ती है, और डायमंड वो रेयर है इसलिए वो क्या है? वो महँगी है। तो किसी भी कमोडिटी की प्राइस और वैल्यू किस चीज पे डिपेंड करता है? वो कितना अवेलेबल है या वो कितना यूजफुलनेस है, वो कितना अवेलेबल है। अगर ज्यादा अवेलेबल है तो उसकी इंपॉर्टेंस आपके लिए क्या रहेगी? कम रहेगी, और कम अगर अवेलेबल है तो उसकी इंपॉर्टेंस आपके लिए क्या रहेगी? ज्यादा रहेगी। हर चीज में देख लीजिएगा ऐसा, सिर्फ मैं पर्टिकुलर किसी कमोडिटी की बात नहीं कर रहा हूं, आप हर चीज में देख लीजिए इस चीज को। जो चीज आपके पास ज्यादा रहेगी अवेलेबल, उसकी कदर नहीं होगी आपको, उसकी वैल्यू कम रहेगी, और जो चीजें कम अवेलेबल है उसी की कदर ज्यादा होगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने ये डिस्कस किया यहां पर कि किसी भी कमोडिटी का प्राइस जो है, कोई भी कमोडिटी हो, उसका जो प्राइस है ये किन चीजों पे डिपेंड करता है।
ये कितना वो अवेलेबल है इन चीजों पे डिपेंड करता है। ये चीज आपको क्लियर हो गई। तो फर्स्ट आपको अब एक नॉलेज में आपके ये इंक्रीमेंट हुआ है कि कोई भी कमोडिटी हो हमारे आसपास, कोई भी आर्टिकल हो, उसकी वैल्यू डिसाइड कैसे होती है, वो कितना अवेलेबल है उस बिहाफ पे डिसाइड होती है। ज्यादा अवेलेबल है तो वैल्यू कम, और कम अवेलेबल है तो वैल्यू ज्यादा। एक चीज तो आपको ये क्लियर हो गई, ठीक है। अब आपका फर्स्ट क्वेश्चन पे आपका ध्यान है, मुझे पता है आपका चैप्टर का नाम आप देख रहे हैं अपने सामने, इंडिफरेंस कर्व, आपके दिमाग में चल रहा है कि सर ये इंडिफरेंस कर्व है क्या। तो आइए इसी को जरा हम एक गेम के जो है उसके थ्योरी से समझते हैं। बच्चे गेम आपका जो है, आप कोई भी गेम खेलते हैं तो उस गेम का आपको अच्छे से रूल पता होना चाहिए, है ना। हम गेम खेलेंगे अभी, इंडिफरेंस कर्व को रहने दीजिए, सब अपने आप आ जाएगा आपको, ठीक है। हम एक बिल्कुल एक गेम खेलते हैं और इस गेम में आप और मैं पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन कोई भी गेम अगर आप खेलेंगे तो उस गेम के कुछ नियम होंगे, उसका ध्यान रखना होता है। तो नियम क्या है मैं आपको बता देता हूं, इस गेम का क्या लो है मैं बता देता हूं आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल आप टू कमोडिटी का कंजम्पशन करेंगे, सिंगल कमोडिटी का कंजम्पशन नहीं करेंगे। टू कमोडिटी आप कुछ भी ले सकते हैं, एक्स वाई, मैंने यहां पर बनाना और एप्पल्स और बनाना मैंने यहां पर लिया है, दो कमोडिटी। तो पहला कंडीशन क्या है गेम का, आपको दो कमोडिटी का कंजम्पशन करना है, टू कमोडिटी का। तो टू कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये क्या हो गया, कॉम्बिनेशन हो गया। आप एक कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन कर रहे हैं या सिंगल कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहे हैं, आप एक कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन कर रहे हैं। क्लियर है? पहले ये चीज तो कंफर्म होगी, सिंगल कमोडिटी कंजम्पशन नहीं करना, आपको एक कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करना है, आपको टू कमोडिटी का कंजम्पशन करना है। पहली चीज ये क्लियर। दूसरी चीज कि आपको अपने कॉम्बिनेशन में चेंजेस लाने हैं, उसकी क्वांटिटी में चेंजेस लाने हैं, वो आप लाओ, जैसे आपको लाना है आप लाइए, आपके ऊपर छोड़ता हूं मैं ये, लेकिन ध्यान रहे आपका सेटिस्फेक्शन लेवल, आपका सेटिस्फेक्शन लेवल उसमें चेंज नहीं हो। क्लियर है? अगर आप अभी भी इंडिफरेंस के बारे में सोच रहे हैं तो आपको पता है कि डिफरेंस क्या होता है। डिफरेंस का मतलब क्या होता है, अलग-अलग होना, और इंडिफरेंस जो है ना, डिफरेंस का अपोजिट वर्ड है, एक समान होना, एक जैसा होना। तो चैप्टर का नाम है इंडिफरेंस कर्व, एक जैसा होना। क्या एक जैसा होना, किस चीज के एक जैसा होने की बात कर रहा हूं, सेटिस्फेक्शन लेवल की बात कर रहा हूं कि सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा, सेटिस्फेक्शन लेवल में कोई चेंज नहीं आएगा, सेटिस्फेक्शन लेवल एक जैसा रहेगा। तो इंडिफरेंस कर्व एक जैसा रहना, और किस चीज के एक जैसा रहने की बात कर रहा हूं मैं, यहां पर मैं सेटिस्फेक्शन लेवल के एक जैसे रहने की बात कर रहा हूं। अभी भी आपके माइंड में ये जरूर होगी कि सर सेटिस्फेक्शन लेवल एक जैसा रखना है, इसको क्लियर कीजिए। तो चलिए अपने हम गेम पर आते हैं। गेम के आपके दो रूल बता, बता चुका हूं मैं। रूल नंबर 1, एक कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करोगे आप।
और रूल नंबर टू, उस कॉम्बिनेशन की क्वांटिटी में चेंजेस करोगे बट आपको अपना सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रखना है, सेम रखना है, उसमें कोई चेंज ना आ जाए। अगर उसमें अगर आपने चेंज कर दिया तो आप गेम से बाहर हो गए, आप आउट हो गए, ये ध्यान रखिएगा। क्लियर है? स्टार्ट करें गेम? चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं गेम को। अब देखिए इस गेम में एक इंडिफरेंस शेड्यूल ले रहा हूं मैं। इंडिफरेंस शेड्यूल मतलब कि एक समान, एक जैसा शेड्यूल रहेगा। ये क्या एक जैसा रहेगा? सेटिस्फेक्शन रहेगा एक जैसा, ठीक है। तो जरा आइए इसको जरा हम समझते हैं अच्छे से। Combination of apple and bananas, तो यहां पर मैंने कुछ कॉम्बिनेशंस लिया है, उसको मैं अलग से कॉलम में एक रिप्रेजेंट कर रहा हूं कि कॉम्बिनेशन है किसका, ये ये एप्पल का है और कॉम्बिनेशन किसका, ये बनाना का है। क्लियर है? और बच्चे एप्पल और बनाना के कॉम्बिनेशन में अगर आप जाके देखें यहां पर, तो इस कॉम्बिनेशन में आपका एप्पल और बनाना के कॉम्बिनेशन में अगर आप देखें यहां पर, तो आपके P Q R S T five combination हैं। मैं फर्स्ट कॉम्बिनेशन की बात कर रहा हूं, पी कॉम्बिनेशन। तो देखते हैं इसमें एप्पल कितने हैं और बनाना कितने हैं। तो पी कॉम्बिनेशन में आप देखिए एक एप्पल का कंजम्पशन कर रहे हैं, एक एप्पल, क्लियर है। और आपके पास में बनाना कितने हैं, आपके पास में बनाना आपके पास में फिफ्टीन है, कॉम्बिनेशन वन। तो आपको कॉम्बिनेशन वन दे दिया है मैंने। इस कॉम्बिनेशन वन में दो कमोडिटी है, एप्पल है और बनाना है। एप्पल कितने हैं आपके पास में, एक है, और बनाना कितने हैं आपके पास में, फिफ्टीन है। ये कॉम्बिनेशन आपके पास में एक है। तो आप एक एप्पल का कंजम्पशन कर रहे हो और आप पंद्रह बनाना कंजम्पशन कर रहे हो, तो इस कंजम्पशन से आपका अपना एक, एक सेटिस्फेक्शन लेवल होगा, मानते हैं इस चीज को। इससे आपका अपना एक सेटिस्फेक्शन लेवल होगा, एक एप्पल और फिफ्टीन बनाना से, इससे आपको अपना एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। अब क्या करना है आपको इस गेम में, आप अपने कॉम्बिनेशन की क्वांटिटी में चेंजेस करिए, बट आपका सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंज नहीं होना चाहिए। तो आप किस तरीके से क्वांटिटी में चेंजेस करेंगे? तो जनरली स्टूडेंट क्या कहते हैं, ठीक है सर, पहले एक एप्पल था, एक और नया कॉम्बिनेशन लेते हैं जिसमें हम इसमें चेंजेस करके एक नया कॉम्बिनेशन बना देते हैं, R Q, sorry Q combination बना देते हैं। और क्यू कॉम्बिनेशन में अगर आप देखें, क्लियर है बच्चे आपको, तो आपके पास में क्यू कॉम्बिनेशन में कितने एप्पल है आपके पास में, एक और एप्पल ले लेते हैं तो हमारे पास में दो एप्पल हो गए। तो एप्पल क्या हुआ, गेन हुआ, क्लियर है। तो अब आप बताएं, जब सेटिस्फेक्शन लेवल को आपको सेम रखना है, सेटिस्फेक्शन लेवल को एक जैसा रखना है अगर आपका, क्लियर है, ये तो वही बात होगी कि दोनों पॉकेट में आपके मिला, दोनों पॉकेट में आपके जो है फाइव हंड्रेड रुपीज है। अगर एक पॉकेट में कुछ पैसा आया और आपको पहले जितना ही पैसा रखना है तो दूसरे पॉकेट से पैसा निकालना होगा, तभी तो आपके पास से पहले जितना पैसा रहेगा। ये बात तो कंफर्म है आपको। तो सेटिस्फेक्शन लेवल को आपको तो सेटिस्फेक्शन लेवल को आपको यहाँ पर क्या रखना है, सेम रखना है। तो सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए अगर आप यहाँ पर कॉम्बिनेशन जो सेकंड है जिसका नाम मैंने क्यू दे दिया है, इसमें अगर आप एक एप्पल को गेन करेंगे, एक एप्पल अगर आप ज्यादा कंजम्पशन करेंगे तो क्या आपका सेटिस्फेक्शन लेवल पहले जितना रहेगा टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल, या पहले से ज्यादा हो जाएगा? टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल की बात कर रहा हूँ मैं, दोनों की बात कर रहा हूँ। तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा क्या हो जाएगा, लास्ट के कंपेरेटिवली ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि अब हम एक एक्स्ट्रा एप्पल का कंजम्पशन कर रहे हैं। मैं मार्जिनल की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आपके माइंड में ये आ रहा है because of law of diminishing marginal utility second apple से कम होगा, वो ठीक है, वो आपकी बात सही है, मैं मानता हूँ, बट मैंने दोनों एप्पल से पूछा। तो फर्स्ट से आपको 1 एंड फर्स्ट पी कॉम्बिनेशन में पंद्रह फिफ्टीन बनाना, उससे आपका एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। जैसे ही आप एक और एप्पल कंजम्पशन कर लोगे क्यू कॉम्बिनेशन की, मैं यहाँ पर आपसे बात कर रहा हूँ, तो क्यू कॉम्बिनेशन में अगर आप एक और एप्पल कंजम्पशन करोगे, दो एप्पल हो जाएगा, तो क्या सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा या आपका गेन हो जाएगा? गेन हो जाएगा। तो जबकि हमारा गेम का रूल क्या है, सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहना चाहिए, सेटिस्फेक्शन लेवल इंडिफरेंस रहना चाहिए। तो आप बताएँ फिर आपको बनाना में क्या करेंगे आप, आप बनाना में क्या करेंगे ये बताइए। बिल्कुल करेक्ट, अगर एप्पल को आपने बढ़ाया है, गेन कराया आपने, तो आप इस हिसाब से क्या करेंगे, बनाना को आप सेक्रीफाइस कर देंगे, जिससे अगर एक तरफ प्लस हुआ दूसरी तरफ सेटिस्फेक्शन लेवल माइनस होकर के हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहेगा, सेम रहेगा। एक चीज तो कंफर्म हो गई यहाँ पर, अगर हम एक कमोडिटी का कंजम्पशन इंक्रीज करते हैं तो दूसरे कंजम्पशन हमें क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। क्यों कम करना पड़ेगा, जिससे कि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहे, सेम रहे। सेटिस्फेक्शन लेवल को इंडिफरेंस रखने के लिए, सेटिस्फेक्शन लेवल को इक्वल रखने के लिए, अगर हम एक का कंजम्पशन बढ़ाते हैं तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ जाता है और हमें सेटिस्फेक्शन लेवल को पहले जितना रखना है तो हमें दूसरे कंजम्पशन कम करना पड़ेगा। एक बात तो कंफर्म हो गई है कि यहाँ पर अगर हमने एप्पल का कंजम्पशन इंक्रीज करा किया है तो बनाना का कंजम्पशन क्यों डिक्रीज हो रहा है। तो आइए जरा ये भी देख लेते हैं हम कितना पाने के लिए कितना खो रहे हैं। मेरी बात नहीं समझे आप, कितना पाने के लिए कितना खो रहे हैं, आइए ये भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखें, एक एप्पल गेन करा हमने, कितना पाने के लिए कितना खोया हमने, इसको हम बोलते हैं marginal rate of substitution. Marginal rate of substitution, clear है, M R S, marginal rate of substitution, कितना पाने के लिए कितना सेक्रीफाइस किया है। बेसिकली सेक्रीफाइसिंग जो रेट होता है ना आपका, उस सेक्रीफाइसिंग को ही हम क्या बोलते हैं, एमआरएस बोलते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं। क्लियर है, समय आया आपको? तो ये क्या हमारे पास में मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। अब मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन में अगर आप जाके देखते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखें मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन में अगर आप बच्चे देखते हैं।